Student exercise 4.4 question number 4 को यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। Question is the sum of the ages of two friend is 20 years. देखो ये कंडीशन जो आपको गिवन है ये पॉसिबल है या नहीं है वो मैंने यहाँ पे राइट नहीं किया, आपको बतानी है, ठीक है। क्वेश्चन आपके पास होगा the sum of the ages of two friend is 20 years. आपको दिया है sum of the age is 20 year. अगर मैं यहाँ पे लेट करती हूँ, let the age of one friend is equal to x, then the age of second friend क्या आ जाएगी भाई, सम 20 है तो 20 माइनस एक्स ईयर्स हो जाएगी प्रेजेंट एज। बट क्वेश्चन में क्या कहा आपसे, 4 इयर्स अगो, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, 4 इयर्स एगो। देखो एगो की बात होती है, इट मीन्स जो भी आपकी प्रेजेंट एज है उसमें से लेस हो जाएगा 4 इयर्स, डेफिनेटली बात है। तो क्या आ जाएगी आपकी एज, 4 इयर्स अगो आपकी एज क्या रही होगी, एक्स माइनस 4, और सेकेंड फ्रेंड की क्या आ जाएगी, 20 minus x minus 4, that became 16 minus x. Okay, यही होगी आपके पास, है ना बेटा, क्योंकि आपको पता है सिंपल सी बात, अगर एगो की बात हो रही है तो आप लेस करोगे। अब सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, product, product of their age, product of their age is, is 48 given है आपको, 48 ईयर्स, तो मल्टीप्लाई करेंगे means x minus 4 into 16 minus x is equal to 48 आना चाहिए, है ना। तो सोल्व करेंगे तो क्या आ जाए, एक्स की 16 से करेंगे 16 एक्स, देन एक्स की एक्स से करेंगे minus x square minus four, sixteen four जा minus sixty four minus minus plus four x, that is 48। अब क्या आ जाएगा बेटे आपके पास, सोल्व करेंगे तो 16 प्लस 4, अकॉर्डिंग टू, uh, पावर लिख देती हूँ, 16 प्लस 4 प्लस 20 एक्स माइनस 64, है ना, माइनस फोर्टी एट, इसको भी यहाँ लेके आते हैं, minus forty eight is equal to zero, है ना। अब यहाँ पे क्या, मुझे इस पावर को क्या करना है, पॉजिटिव, ठीक है, तो क्या आ जाएगा हमारे पास, एक्स स्क्वायर, पॉजिटिव करना है तो माइनस से मल्टीप्लाई कर दूंगी, ये पॉजिटिव हुआ, माइनस ट्वेंटी एक्स दोनों को माइनस माइनस दोनों ऐड हो जाएँगे और ऐड होंगे तो साइन भी किसका होगा, प्लस का, क्योंकि साथ में साइन भी चेंज कर रही हूँ। Plus eight plus four twelve, six plus four ten और वन ट्वेल्व। तो आपकी ये वैल्यू आ जाएगी बेटा, यहाँ पे सोल्व करेंगे। तो अब हमें क्या करना है, वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। कैसे करते हैं, ए इज इक्वल टू वन, क्योंकि रूट्स आपको फाइंड, प्रेजेंट एज आपको फाइंड आउट करनी है, and b is equal to minus twenty and c is equal to one hundred twelve. तो सोल्व करेंगे, डिटर्मिनेंट हमारा क्या होता है, b square minus four a c, means b square means minus twenty square minus four into one into one hundred twelve, means four hundred minus, अगर फोर की वन हंड्रेड ट्वेल्व से करती हूँ तो आपकी वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर हंड्रेड फोर्टी एट। अब यहाँ तो वैल्यू क्या हो रही है आपकी, minus forty eight, minus forty eight यहाँ पे बचा which is less than zero. अब जीरो कोई वैल्यू आपकी नेगेटिव तो हो ही नहीं सकती, इट मीन्स जो भी आपको कंडीशन दी है वो क्या है, रॉन्ग है। ठीक है, जो भी ये सिचुएशन आपको दी है उन्होंने, ये क्या है, रॉन्ग है। तो हम क्या लिखेंगे, this quadratic equation does not have real roots. Okay, आपको लिखना है। तो यहाँ पे हमने प्रूव कर दिया है। तो यहाँ पे होमवर्क क्वेश्चन, जो क्वेश्चन नंबर फाइव है वो मैं आपको दे रही हूँ, होमवर्क क्वेश्चन है वो आप मुझे करके दिखाओगे। अगर प्रॉब्लम रहती है तो मैं आपकी हेल्प कर दूंगी। ओके।